प्लेयरों ने, हमने, हम सबने बिल्कुल वैसा ही टूर्नामेंट अपनी रवानी के साथ बढ़ता चला जा रहा है। बहुत ही खूबसूरत टेलीकास्ट के साथ। देखिए मजहर खान, जब हमने फैसला किया कि हम ये इस टूर्नामेंट को लाइव टेलीकास्ट दिखाएंगे तो ऐसा कयास लगाया जा रहा था कि ग्राउंड पे उतनी पब्लिक नहीं आएगी, लेकिन माशाल्लाह जितने लोग यूट्यूब पर देख रहे हैं उतने ही लोग, उससे ज़्यादा लोग ग्राउंड पर मैच को देख रहे हैं। ये अपने आप में हम पांचों के लिए बड़ी खुशनसीबी की बात है, एक तरह का कॉम्प्लीमेंट है। आइए मैच की तरफ हम बढ़ते हैं, जहां पर पहला ओवर लेकर आए हैं अरमान, जबकि बल्लेबाजी पर है अकबर शेख और उनका साथ दे रहे हैं गुल हसन।
इसके वाले जीत गए ना, बहुत ज्यादा चिल्ला रहे थे।
देखिए शोर कोई नहीं मचाएगा, बाहर जाते हुए कोई शोर मचाते हुए नहीं जाएगा।
तो आइए दोस्तों, अब हमारे बीच में हमारे प्लेयर स्टैंड स्पॉन्सर मेहताब शेख के उनके साहबजादे गुड्डू शेख और मंसूर सैयद, उनका आगमन होने जा रहा है। Welcome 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 Guddu Shaikh और मंसूर सैयद, हमारे प्लेयर स्टैंड स्पॉन्सर है मेहताब शेख साहब, जो खाड़ीपार खूनी ग्राम पंचायत के सदस्य है, उनके साहबजादे गुड्डू शेख और मंसूर सैयद, उनका आगमन होता हुआ यूपीएल 2023 में आज की ये तीसरी रात। मैं उनका तहे दिल से स्वागत करता हूं, उनका वेलकम करता हूं। Welcome welcome welcome, most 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 welcome Guddu Shaikh और मंसूर सैयद।
हम बहुत शुक्रगुजार है गुड्डू भाई के। बहुत ही खूबसूरत गेंद। देखिए दोनों छुपा रुस्तम टीमें हैं और दोनों के पास अपना एक गेम प्लान है। हमने देखा है, सॉरी, हमने देखा SHAIKH SPORTS को किस तरीके से उनका पहला मुकाबला था, लेकिन उसके बाद जो उन्होंने अपना प्लान चेंज किया, अपना माइंडसेट जो चेंज किया, उसके बाद कोई भी उन्हें रोक नहीं पा रहा। लेकिन उनके सामने इस टूर्नामेंट की एक बहुत ही मजबूत दावेदार टीम HR SPORTS मौजूद है। बहुत ही खूबसूरत चौका, बिल्कुल गैप को भांप कर खेला था, लेकिन एक गेंदबाज HR SPORTS के पास है जिसने यूपीएल में अपना लोहा मनवाया और उस गेंदबाज का नाम है सलाह। इसके बाद की दोनों टीमें आपको तैयार रहना है टॉस के लिए। नो बॉल का इशारा, कहीं ना कहीं देखिए एक्स्ट्रा गेंदे जो हैं वो थोड़ी सी बाधा डाल रही हैं यूपीएल में। दूसरा मोहल्लार, क्या शॉट, ओहो, 2011 का वर्ल्ड कप वीरेंद्र सहवाग और सचिन तेंदुलकर ने एक को एक को, एक गेंदबाज को सचिन ने मारा था और एक गेंदबाज को वीरेंद्र सहवाग ने, वकार यूनुस को वीरेंद्र सहवाग ने वो शॉट खेला था और शोएब अख्तर को सचिन तेंदुलकर ने। क्या शॉट है। विक्टोरिया बैटर और आर्यन SPORTS, विक्टोरिया बैटर और आर्यन SPORTS. मजर खान आज एनर्जी ज्यादा लग रही है क्योंकि आवाज काफी कड़क निकल रही है माशाल्लाह। थैंक यू. एक और कड़क शॉट, लेकिन क्या फील्डिंग है। ओहो, what a catch, what a catch. सलाह जो करते हैं हमेशा अपनी टीम का भला। बाबा बाबा रे बाबा, ये खिलाड़ी थोड़ा शांत हो गया है मजर खान, लेकिन बल्लेबाजी की वो धार अभी भी खत्म नहीं हुई है। शेर बूढ़ा हो गया है लेकिन शिकार नहीं भूला है। हैट्रिक पर आए थे पिछले मैच में, जब दो गेंदों में दो विकेटें ले ली थी, उसके बाद तीसरी गेंद पर सिक्सर लगाया था वसीम की। देखिए सारो, सारा जो दारो मदार रहता है ना अबू बकर, वो नियत पर रहता है। जब आपकी नियत साफ होती है तो आपको अल्लाह ताला उसका फल भी देता है। यूपीएल को कराने की जो नियत थी समीर अंसारी की, ज़हीन गोरेकर की, जुनैद मोमिन की और मजहर खान की, एक नया आयाम, एक नया अध्याय देने की कोशिश जो की थी, उसमें मैं समझता हूँ पूरी तरीके से चारों पांचों पास हो गए हैं। बस अब फाइनल का इंतजार है, कौन सी टीम यूपीएल को जीतकर इस खिताब पर अपना हक जमाएगी। बस दो से तीन दिनों का और इंतजार है। अभी तो बहुत सारी टीमों ने अपना ओपनिंग मैच भी नहीं खेला है। Gul Hasan very dangerous customer. Score पहुंचा तेरह रन, जबकि कोई विकेट नहीं खोया है। एक सिक्सर लगाया, एक विकेट खोया है, सॉरी, दस रन बनाकर आउट हुए हैं बैट्समैन अकबर।
बॉल घसाओ पीछे बॉल।
देखिए आपके टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं गुड्डू शेख और उनके साथ में गुड्डू शेख और मंसूर सैयद जी, जो कि हमारे प्लेयर स्टैंड के स्पॉन्सर हैं। मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने हमारे ऊपर भरोसा जताया और हमारे टूर्नामेंट को कामयाब बनाने के लिए हमें जो स्पॉन्सरशिप दी उसके लिए हम पांचों की तरफ से आपका हम हार्दिक आभार व्यक्त करते हैं। बहुत ज़्यादा बाहर, बहुत ज़्यादा बाहर थी ये गेंद और अलकामा अपनी दोनों बाहें फैलाते हुए वाइड का इशारा देते हुए।
क्या बात है, बल्लेबाजों के लिए सुनहरा मौका। मेहताब शेख प्लेयर स्टैंड में अगर कोई बैट्समैन सिक्सर लगाता है तो 500 का इनाम, लेकिन गुल हसन को अब जाना होगा क्योंकि एक शानदार कैच समाप्त किया है वहां पर तौफीक ने। मेहताब शेख साहब के जो साहबजादे गुड्डू शेख, उनकी तरफ से ये इनाम आया। कोई भी बैट्समैन अगर मेहताब शेख प्लेयर स्टैंड में सिक्सर लगाता है तो उसको 500 रुपए का इनाम दिया जाएगा। नए बैट्समैन मेराज अलकमा, देखिए समय इतना नहीं है, कॉल देना है आपको। दो विकेटें गिराने में कामयाबी मिली है HR SPORTS तमिलनाडु को। तमिलनाडु में बैठे इनके जो करता धरता ओनर हैं हनीफ शेख, तमिलनाडु से ऑल द बेस्ट का है सभी टीमों को और ख़ास तौर पर अपनी टीम के कैप्टन समीर अंसारी को। कल के मैच के हीरो, देखिए जब एक मैच आपसे अच्छा होता है तो उसके बाद जो ग्राउंड में दर्शक और आपकी टीम के जो मेंबर है उनकी अपेक्षाएं आपसे बढ़ जाती है। तो आज बहुत सारी अपेक्षाएं एक बार फिर से बढ़ी हैं और जुड़ी हैं टीम के गेंदबाज सलाह से। देखना है सलाह क्या भला करते अपनी टीम का। बहुत ही खूबसूरत गेंद, लेकिन ऑफ स्टंप के बाहर थी ये गेंद। वाइड के साथ अपनी गेंदबाजी की शुरुआत की। टीम का स्कोर 15 रन दो विकेटों के नुकसान पर। दूसरा मोहल्ला बाबा का खौफ। देखिए leather cricket, tennis cricket, under arm cricket, turf cricket, सब जगह एक ही नाम चलता है, वो है बाबा। स्लॉग करना चाहते थे इस दफा सलाह। देखिए डीप हुई थी गेंद। दिलशाद भी अपनी टीम के बारहवें खिलाड़ी बनकर यहाँ बैठे HR SPORTS के, और बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत पहली दो खराब गेंदों की भरपाई करते हुए इस वक्त गेंदबाज सलाह। मेहताब शेख प्लेयर स्टैंड में अगर कोई भी सिक्सर लगाता है तो 500 रुपए का इनाम गुड्डू शेख उनके साथ, मेहताब शेख साहब के साहबजादे उनकी तरफ से 500 का इनाम दिया जाएगा। इस दफा ओ हो हो हो, थोड़ी सी कोशिश की और थोड़ा एफर्ट की और जरूरत थी, युवराज सिंह बनना चाहिए था, लेकिन कुछ सोच समझकर अपने कदमों को पीछे लिया था तौफीक ने, लेकिन वहां पर घास थी, चांस लेना चाहिए था। मदर खान होते तो मामला कुछ और होता। बहुत ही अच्छी गेंद, बहुत अच्छी गेंद।
इतने प्रेशर वाले मुकाबले में डॉट गेंद एक विकेट से ज्यादा महत्वपूर्ण अहमियत रखती है। अच्छी गेंद, अच्छा शॉट, फील्डर मौजूद, थोड़ी सी घबराहट वहां पर, एक ही रन मिलेगा, एक रन की मदद से अब टीम का स्कोर है 23, दो विकेटें गंवाने के बाद और काफी समय के बाद मिराज अब स्ट्राइक पर आए हैं। नो बॉल का इशारा, बॉलर बैक ड्राइव देखना है, एक रन लिया है दूसरे के लिए गुंजाइश नहीं, तो वन प्लस वन दो रनों के साथ अब स्कोर आगे बढ़ता हुआ। सभी फोन करके पूछते थे मजहर खान कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम कैसी है। आप ग्राउंड में आए और यूपीएल का आनंद ले, आपको पता चलेगा कोई टीम इस वक्त ना मजबूत है ना कोई टीम हल्की है। जैसे इससे पहले वाला जो मुकाबला हुआ है मजहर खान, किसी ने अपेक्षा नहीं की थी कि आखिरी में ओवर में मोहम्मद हुसैन की गेंद पर वो सिक्सर लगेगा और वो मुकाबला खत्म होगा, और उसी बीच बाबा रे बाबा, स्कोर है 32, 32। देखिए कितने सिक्सर लगे हैं पिछले दो ओवरों में, तीन सिक्सर और एक चौका आने के बाद भी स्कोर केवल 32 रन है। ये दर्शा रहा है कि कितनी कसी हुई गेंदबाजी की है अभी तक HR SPORTS तमिलनाडु के गेंदबाजों ने। 10 तारीख से खेलना ना भूलिए और देखना ना भूलिए सलमान एसके की खूबसूरत ट्रॉफी, एसके ट्रॉफी, और एक तारीख 1 जनवरी नए साल की शुरुआत सरपंच ट्रॉफी जिसे ऑर्गेनाइज कर रही है पिछले साल एक इतिहास बनाने वाली कमेटी सरदार SPORTS, जिसके लॉट फॉर्म अब से कुछ ही देर बाद या कुछ ही दिनों में आपको दिए जाएंगे। हैदर सैयद एसके SPORTS का, देखो भाई पत्थ-, पत्थर मारा जा रहा है वहां से पीछे से प्लेयर स्टैंड में। बड़ी जिम्मेदारी है ज़हीन गोरेकर के कांधों पर, मैच भी खेलना है और कमेटी को संभालना भी है। देखिए ये, ये सही तरीका नहीं है। जो कोई भी है मैं उससे एक ही चीज़ की गुजारिश करूंगा, पूरी भिवंडी में आप लोग डिसिप्लिन के लिए जाने जाते हैं, ऐसी कोई हरकत मत करिए कि जिसकी वजह से आपका और आपके एरिया का नाम खराब हो। प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, वो कोई भी हो, ये गलत हरकत है। देखिए वो दूसरे एरिया से आपके एरिया में खेलने के लिए आए हैं और ये ऐसी गल-, गलत हरकत बिल्कुल भी नहीं बर्दाश्त की जाएगी।
आप लोगों ने अभी तक क्रिकेट को बहुत सराहा है। ऐसी हरकत अगर आप लोग करेंगे और उसके ऊपर अगर कोई रिएक्शन होगा तो उसके जिम्मेदार आप होंगे। मैं वार्निंग के साथ ये बात कह रहा हूं। मैच की शुरुआत करानी है। बहुत बहुत शुक्रिया। अशीर अंसारी भी वहां पर मौजूद है। तीसरा ओवर लेकर आए गेंदबाज। अबू बकर पूछ रहे थे कि कौन सा गेंदबाज आया है। समीर अंसारी गेंदबाजी पर आए हैं। कैप्टन कूल। देखिए जितने भी चॉइस प्लेयर थे सभी ने अपना काम बखूबी अंजाम दिया। पिछले मुकाबले में हमने देखा अरमान क्या बल्लेबाजी की और लगातार कंसिस्टेंसी देखी है इस गेंदबाज की। समीर अंसारी पहली गेंद डॉट के साथ शुरुआत की। तीसरा ओवर लेकर आए हैं। इस वक्त SHAIKH SPORTS की उतनी अच्छी शुरुआत नहीं है। पीछे हटकर बॉलर बैक ड्राइव देखना, बिल्कुल स्ट्रेट गई है ये गेंद। अच्छी फील्डिंग जैन वहां पर थे, एक रन के साथ स्कोर आगे पहुंचा है। थर्टी थ्री डबल थ्री तैंतीस रन। हमारे दोस्त मरहूम इफ्तिखार अंसारी को ट्रिब्यूट करते हुए हमारे जो कमेंट्री बॉक्स का नाम दिए गए हैं लेट इफ्तिखार अंसारी। देखिए सब कुछ तो हम दे सकते हैं अपने टूर्नामेंट में, लेकिन वो इफ्तिखार अंसारी की आवाज़, वो इफ्तिखार अंसारी जैसी शख्सियत हम नहीं दे सकते। डॉट के साथ ये गेंद स्कोर बुक में दर्ज की अबू बकर ने अपने इस ओवर में केवल दो रन खर्च किए समीर ने और तीन लीगल डिलीवरीज की हैं। ओहो, इसे कहते हैं चतुराई। देखिए गेंद में जरा भी पेस नहीं है। फिर से what a ball, what a ball. देखिए खुदकुशी करने का प्रयास कर रहे हैं बाबा। लगातार तीन डॉट गेंदे, मैं समझता हूं हैट्रिक विकेट से ज्यादा मायने रखती हैं। और किसके सामने? बाबा के। पूरी तरीके से बल्ले पर आई नहीं, देखना है फील्डर वहां पर मौजूद है। सलाह एक रन के, सा, के साथ ओवर की समाप्ति होती हुई तीन ओवर की समाप्ति पर स्कोर है थर्टी फाइव, पैंतीस रन। कितने रन खर्च किए? तीन रन दिए। इस टूर्नामेंट का सबसे किफायती ओवर करके जा रहे हैं मजहर खान समीर अंसारी। केवल तीन रन, हालांकि विकेटें नहीं मिली और मैं समझता हूं विकेटों की जरूरत भी नहीं है। समय के मामले में देखिए कॉपरेट करना HR SPORTS, HR SPORTS देखिए ये नहीं देखा जाएगा कि इसमें कौन खेल रहा है कौन नहीं खेला जा, खेल रहा है, इतना समय नहीं है।
तौफीक, कल की गलतियों से आज कुछ सबक लेकर ज़रूर आए होंगे। बाबा, देखिए बाबा को तो आपने घायल कर दिया है। लेग स्टंप के बाहर ये गेंद, वाइड का इशारा। लगातार ऑन साइड में देखिए जितने भी गेंदबाज आए सभी ने ऑन साइड में गेंदबाजी की है। लेग स्पिन का ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है पूरे यूपीएल में। ये अच्छी गेंद और उतना ही अच्छा शॉट हवा में ऊपर की तरफ़ चढ़ गई और ज़हीन से कहा कैच छूटता है। बाबा की पारी समाप्त। टॉस के लिए अगली दोनों टीमें। आर्यन SPORTS के कैप्टन, विक्टोरिया बैटर के कैप्टन और आर्यन SPORTS के कैप्टन टॉस बॉक्स में आकर बैठना है। Rayyan Momin fan team, Aryan sports और Altamash Shaikh fan team, Victoria batter. बहुत ही सुंदर टेलीकास्ट आप तक लेकर आ रहे PRINCE MOVIES. एक और खूबसूरत गेंद, खूबसूरत। देखिए पैर और बल्ले के बीच में कितना बड़ा गैप था बल्लेबाज के। मीजान आए हैं बल्लेबाजी पर। अच्छी गेंद, शानदार शॉट, छह रन। लेकिन तारीफ़ करनी होगी तौफीक की भी कि जो आखिरी ओवर रहता है ना अबू बकर, इसको करने के लिए बहुत बड़े जिगरे की बात होती है। ओहो, बहुत अच्छी गेंद, बल्लेबाज को झुकने पर मजबूर किया था उस गेंद ने। एक से ज़्यादा कुछ भी नहीं, एक रन की मदद से SHAIKH SPORTS का स्कोर इस वक्त है 43। अभी भी कुछ गेंदों का आना बाकी है, दो गेंदों का आना बाकी है। अच्छा शॉट, शानदार शॉट, जानदार शॉट, छह रन। 50 पर पहुँच चुकी है अब, 49 पर पहुँची है, सॉरी SHAIKH SPORTS. वसीम काफी सोच रहे होंगे कि जल्दी से हमारा मुकाबला खत्म हो। वाइड का इशारा और इसी के साथ 50 रन मुकम्मल करती हुई SHAIKH SPORTS तीन विकेट के नुकसान पर।
बहुत ज्यादा बाहर, बहुत ज्यादा बाहर है ये गेंद। साइड आर्म एक्शन के जो गेंदबाज है उनके साथ ये कठिनाई अक्सर रहती है और शोएब ने तो पहले ही कह दिया था कि इस पिच में गेंदबाजों के लिए कुछ भी नहीं है, लेकिन समीर अंसारी ने क्या गेंदबाजी की है। अच्छी गेंद स्लो रखा था वहां पर, इसीलिए बल्ला पहले चला और गेंदबाज में दूसरे के लिए जाना चाहते हैं, वहीं से वापस पवेलियन जाना होगा। तो चार ओवर की समाप्ति पर स्कोर बना है बावन और तिरपन रनों का लक्ष्य रखा है। अगले टॉस के लिए टॉस बॉक्स में मौजूद है मेरे साथी कमेंटेटर डैशिंग और डायनामिक मजर खान।
विक्टोरिया बैटर के कैप्टन टॉस के लिए आना है। तो आज की रात का ये पांचवा मैच और इस बार जो टीमें हैं वो है विक्टोरिया बैटर और आर एन SPORTS. और इस टॉस को अंजाम देने के लिए मैं हमारे प्लेयर स्टैंड स्पॉन्सर मेहताब शेख, उनके साहबजादे गुड्डू शेख और मंसूर सैयद को बुलाना चाहूँगा और साथ में अजान शेख भी आइए। मैं गुड्डू शेख और मंसूर सैयद हमारे प्लेयर स्टैंड स्पॉन्सर खाड़ीपार खूनी ग्राम पंचायत सदस्य मेहताब शेख साहब, उनके साहबजादे हैं गुड्डू शेख और साथ में उनके बहनोई मंसूर सैयद और अजान शेख भी साथ में है। वेलकम, आपका स्वागत है अरफात शेख टॉस बॉक्स में। एक तरफ यूपीएल और दूसरी तरफ है सरपंच साहब। कॉल रहेगा आ, सरपंच कहना यहाँ पर आर्यन के कैप्टन का और आया भी है सरपंच। बहुत बहुत शुक्रिया गुड्डू शेख, मंसूर सैयद और अजान शेख। आपसे गुजारिश है कि एक बार फिर से वीआईपी डाइस पे जाकर उसकी शोभा को बढ़ाना है। अजहर अंसारी मेरे साथ है। अजहर अंसारी आपके जो ऑनर रियान मोमिन है वो आपके शायद कज़न ब्रदर है और उन्हीं की टीम में आप खेल रहे हो और कैप्टन भी आप बने हुए। टॉस जीता है, क्या करने जा रहे हो?
फील्डिंग करूंगा।
फील्डिंग करने का फैसला लिया। सामने जो टीम है विक्टोरिया बैटर, जीत भी मिली हार भी मिली है, बिल्कुल जिस तरह से आपकी पोजीशन है इनकी भी उसी तरह से पोजीशन है। फील्डिंग करने का फैसला लिया, सामने वाली टीम को कितने रनों पर रोकने की कोशिश करोगे?
इंशाअल्लाह कम से कम पे रोकने की कोशिश करेंगे।
देखिए, जो मैचेस आपने जीते उसमें ज़्यादातर आपने चेस किया है और इस मैच में भी आपका वही प्लान है कि पहले सामने वाली टीम को आप रन बनाने दे रहे उसके बाद फिर चेस करें, जिस तरह से उमर खान बल्लेबाजी कर रहे हैं।
हाँ इन लोग को यही बोलूँगा, इंशाल्लाह अच्छी बैटिंग करो, जिसको जो नंबर मिलेगा वो नंबर पे परफॉर्मेंस करो।
क्या कहेंगे यूपीएल के बारे में?
यूपीएल से भारी कोई टूर्नामेंट ही नहीं है।
तो ये थे अजहर अंसारी इस वक्त मेरे साथ वसीम शेख है। वसीम टॉस आ रहा है, पहले बल्लेबाजी आई, बहुत ही अहम मैच है आपका ये, क्योंकि अब आपका ये जो मैच है ये ग्रुप का लास्ट आपका ये मैच है, तो आप भी यहाँ पर चाहेंगे कि इस मैच को जीतना है। पहले बल्लेबाजी है, कहाँ तक जाना चाहोगे, कितने रनों तक जाने की कोशिश करोगे?
इंशाल्लाह हम लोग सिक्सटी प्लस जाने की कोशिश करेंगे। और
देखिए, आपकी जो गेंदबाजी रही थी पिछले मैच में उतनी बेहतर नहीं रही थी, गेंदबाजी में जो गलतियाँ हुई है इस अहम मैच में क्या उसको सुधारने की कोशिश करोगे?
इंशाल्लाह ज़रूर अभी ये ये मैच में हम लोग बॉलिंग टाइट करेंगे।
क्या कहेंगे इस यूपीएल के बारे में?
बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत।
तो दोस्तों अभी अभी यहाँ पर टॉस हुआ, टॉस को जीता आर्यन के कैप्टन अजहर अंसारी ने और पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया। और टू कमेंट्री बॉक्स.
बहुत बहुत शुक्रिया मजहर खान। तो आइए एक बार फिर से मैं आपको यूपीएल की दुनिया में लिए चलता हूँ, जहाँ पर पहले बल्लेबाजी की थी। SHAIKH SPORTS ने बावन रन बनाए, तिरपन रनों का लक्ष्य दिया है। दोनों ही ओपनर तिरपन रनों के लक्ष्य का पीछा करने के लिए बीच मैदान में आ चुके हैं। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत मंजर दिखाया जा रहा है ड्रोन कैमरे से। बिल्कुल ड्रोन कैमरा भी लाया गया है। आइए अब ये तिरपन रन किस तरीके से बनेंगे, इसका विश्लेषण करेंगे मेरे साथी कमेंटेटर खानों में खान, मजहर खान।
Thank you Sikandar भाई। तो HR SPORTS की गेंदबाजी इस मैच में बहुत ही बेहतरीन रही, खास करके जो समीर अंसारी का ओवर था जिसमें उसमें सिर्फ तीन ही रन आए थे और टारगेट जो है वो 53 तिरपन रनों का टारगेट है। सलाह और खतीब दोनों ओपनर बल्लेबाज और दोनों ने इस यूपीएल में बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है। कल सलाह ने जिस तरह से मैच निकाला था, एक हारा हुआ मैच उन्होंने कल अपनी टीम को जिताया, तो खतीब ने कल देर रात खतरनाक बल्लेबाजी की है। अकबर शेख पहले ओवर में गेंदबाजी के लिए पहली गेंद अच्छी रही थी, डॉट रही थी और दूसरी गेंद भी बेहतर रही थी जिसपे सिंगल रन पूरा किया वहां पर सलाह ने। देखना है फील्डिंग में इस बार कुछ चेंजेस किए जा रहे हैं क्योंकि लेफ्टी राइटी कॉम्बिनेशन है यहाँ पर।
बहुत ज़्यादा बाहर की गेंद को ऑन साइड में खेल दिए वहाँ पर बल्लेबाज ने और सिंगल रन इस गेंद के ऊपर पूरा करते हुए बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ थी। अगर इस गेंद के ऊपर कोई स्ट्रोक भी नहीं खेलते तो वो भी रन मिल जाता, क्योंकि ये वाइड गेंद रहती थी, लेकिन अपने शरीर से काफ़ी दूर इस गेंद को खेला और सिंगल रन बटोरा है। स्कोर अब दो पर जा पहुंचा है। पहली तीन गेंदें अकबर शेख की अच्छी रही है, जिसमें सिर्फ दो ही रन खर्च किया उन्होंने, और इसी तरह की गेंदबाजी की ज़रूरत भी है SHAIKH SPORTS को, क्योंकि उतना टोटल नहीं दिया है, सिर्फ तिरपन रन बनाने इस मैच को जीतने के लिए। लेकिन इस बार इस बार बहुत ही बेहतरीन डिलीवरी रही थी, टॉस कराया था गेंद को, अनइवन बाउंस, बल्लेबाज भी नहीं समझ पाए थे कि इस तरह से गेंद उनकी तरफ आएंगी। और इस बार मिस टाइम स्ट्रोक है, गेंद ऊपर की तरफ खड़े हो गई और गेंद के नीचे अकबर शेख। लगातार जो लाइन के ऊपर गेंदबाजी कर रहे थे, बल्लेबाज उस लाइन को देखकर प्रेशर में आ रहे थे और इस बीच आउट हो गए। बड़ा स्ट्रोक लगाने के चक्कर में अपना विकेट गंवा दिया है सलाह ने। तो पहले ओवर में बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी यहाँ देखने को मिलती हुई हमें अकबर शेख द्वारा। नए बल्लेबाज अब जैन गोरेकर आए हैं। जैन गोरेकर ने भी इस यूपीएल में बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाजी की है। जो तीन मैचेस इससे पहले HR SPORTS ने खेले, उसमें तीनों में कमाल की उनकी बल्लेबाजी रही है और एक मैच में तो वो मैन ऑफ द मैच भी बने हैं। और वही बल्लेबाजी को इस मैच में भी दोहराना होगा जैन गोरेकर को, क्योंकि पहले ओवर में अकबर शेख ने अब तक उतने रन नहीं खर्च किए, सिर्फ दो ही रन आए हैं और विकेट भी एक बड़ा विकेट, सलाह का विकेट हासिल किया उन्होंने। आते ही साथ ऑन साइड में खेल दिया गेंद को, गेंद के नीचे वहां पर खिलाड़ी आ ना सके। अधूरे मन से कहीं ना कहीं इस गेंद को खेला था वहां पर बल्लेबाज ने। और इस बार ओवर थ्रो, ओवर थ्रो, और ये देखिए तीसरे रन के लिए पलट चुके हैं जैन गोरेकर और खतीब। पहले तेज कदमों से सिंगल रन पूरा किया, उसके बाद डबल भी बहुत ही तेज, लेकिन जो तीसरा रन था वो तो इतना तेज था मानो जैन गोरेकर और खतीब के पीछे कोई पड़ गया हो, इतना तेज ये रन था। तीन रन आए और पहला ओवर जो रहा वो बहुत ही बेहतरीन रहा है अकबर शेख का। SHAIKH SPORTS के नाम रहा पहला ओवर, क्योंकि पहले ओवर में विकेट भी हासिल किया अकबर शेख ने और सिर्फ पांच रन खर्च किए हैं। आ, तुरंत ही फील्डिंग लगानी है, खेल को शुरू करना है, बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लेना है, क्योंकि ये आज की रात का चौथा मैच चल रहा है। इसके बाद और छह मैचेस हमें कराने हैं। तो प्लीज़ सभी टीमें जो आज की रात खेल रही है, मैं सभी से कहूँगा कि समय के मामले में आप लोगों को सहयोग करना है। SHAIKH SPORTS फील्डिंग लगानी, खेल को शुरू करना है।
अठारह गेंदे और 48 रन 48 रन अब यहाँ से चाहिए इस मैच को जीतने के लिए। हर ओवर में अब यहाँ से 16 का जो आस्किंग रन रेट हो चुका है 16 के रन से आगे बढ़ना होगा यहाँ पर HR SPORTS को। लेकिन पहले ओवर में अकबर शेख ने बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी की है। जब आपके पास कम टोटल हो ना तो फिर इसी तरह से गेंदबाजी करनी होगी। पहली इनिंग में जहाँ पर समीर अंसारी ने तीन रन दिए थे, और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दूसरी इनिंग में पहले ओवर में अकबर शेख ने सिर्फ़ पाँच, और अब साजिद अंसारी को बुलाया गया है गेंदबाजी के लिए। एक और बेहतरीन गेंदबाज प्लास्टिक अंडर आर्म क्रिकेट के और SHAIKH SPORTS के साजिद अंसारी पहली गेंद के साथ। पहली गेंद वहाँ पर जगह बनाकर खेलना चाहते थे बल्लेबाज, अपने आप को रूम देना चाहते थे, लेकिन गेंद और बल्ले के बीच में संपर्क नहीं हो पाया और ये डॉट गेंद। ऑन साइड में खेल दिया इस गेंद को पैरों के सामने फ्लिक करते हुए और ये सिंगल रन आएगा इस गेंद के ऊपर। अबू तला नाम का कोई बच्चा अगर यहाँ पर है तो आपको अपने घर चले जाना है। आज हमारे जो मोजिज़ मेहमान है, हमारे प्लेयर स्टैंड स्पॉन्सर है मेहताब शेख साहब, जो खाड़ीपार खूनी ग्राम पंचायत के सदस्य है, नवनिर्वाचित सदस्य है। अभी हाल ही में जो यहाँ पर खाड़ीपार का खूनी गांव का जो इलेक्शन हुआ उसमें जीत प्राप्त की है उन्होंने और उन्हीं के नाम पर एक प्लेयर स्टैंड बनाया गया है, मेहताब शेख प्लेयर स्टैंड। और उसी बीच वहां पर खतीब के बल्ले से एक बेहतरीन स्ट्रोक, खतरनाक खतीब। ये देखिए फ्रंट फुट को आगे निकालकर ऑन साइड में एक बड़ा धमाका करते हुए छह रन बटोर दिया है। स्कोर अब तेजी से आगे दौड़ता हुआ बारह पर। फिर से ऑन साइड में ही खेलना चाहते थे वहां पर बल्लेबाज, लेकिन इस बार वाइड गेंद, वाइड गेंद रही है वहां पर और एक एक्स्ट्रा रन अब स्कोर में जुड़ता हुआ तेरह पर स्कोर। फिर से ऑन साइड में खेलना चाहते थे वहां पर बल्लेबाज। लगातार हम देख रहे हैं कि फ्रंट फुट को आगे निकाल रहे हैं और ऑन साइड की दिशा में ही अपना बल्ला घुमा रहे हैं। लेकिन अब गेंदबाज समझ चुके कि इनको किस तरह से गेंदबाजी करनी चाहिए, लेकिन अब बल्लेबाज को भी समझना होगा कि सिर्फ ऑन साइड में ही रन नहीं बनते, ऑफ साइड में भी रन बनते हैं।
इस बार बहुत ज़्यादा ऑफ़ स्टंप से बाहर और ये वाइट। ये देखिए गुड्डू शेख और मंसूर सैयद को दिखाया जा रहा है, हमारे प्लेयर स्टैंड स्पॉन्सर है गुड्डू शेख। इस बार गेंद हवा में, गेंद के नीचे वहाँ पर मेराज मेराज और आउट। खतीब आउट होकर वापस जाते हुए अधूरे मान से कहीं ना कहीं ये स्ट्रोक खेला था वहाँ पर बल्लेबाज ने, वही कारण था कि उतनी बेहतर गेंद बल्ले पर नहीं ले पाए थे और अपना विकेट गंवा दिया है। खतीब आउट होकर वापस गए। हमारे बीच में अभी अभी आगमन हुआ है पप्पू चौहान साहब का। वेलकम चौहान साहब, आपका स्वागत है। यूपीएल की ऑर्गेनाइजिंग टीम की तरफ़ से मैं आपका खैर मकदम करता हूँ, वेलकम करता हूँ। ये देखिए काफ़ी तादाद में आज आ, कुछ बच्चे भी नज़र आ रहे प्लेयर स्टैंड पे और हमारे मेहमान भी है, जिसमें याकूब भाई है, गुड्डू शेख है, मंसूर सैयद है, अजान शेख है, साथ ही साथ और अगर हम पीछे की रो में देखें तो और कई मेहमान नज़र आ रहे हैं। नए बैट्समैन अब आए हैं समीर अंसारी, साजिद। पिछली गेंद के ऊपर विकेट हासिल किया है उन्होंने। आते ही साथ लंबा हिट लगाना चाहते थे वहाँ पर बल्लेबाज। अच्छी लंबाई की ये गेंद थी, फुलर लेंथ की गेंद थी, लेकिन उसका फ़ायदा नहीं उठा पाए वहाँ समीर अंसारी। तो दो ओवर की समाप्ति हो चुकी और रन बनाए गए हैं चौदह। दो विकेटें गंवाने के बाद एच आर स्पोर्ट्स आउट होने वाले बल्लेबाज रहे थे। पहले सलाह जिन्होंने एक रन बनाया, उसके बाद खतीब खतीब ने सात रन बनाए जिसमें एक सिक्सर सिक्सर भी था। लेकिन अभी भी वहाँ पर जैन गोरेकर मौजूद है जो चार पर बल्लेबाजी करे और समीर अंसारी ने अब तक अपना खाता नहीं खोला है। पहले ओवर में जो गेंदबाजी रही थी, दोनों गेंदबाजों को एक एक विकेट मिला है। पहले ओवर में अकबर ने पाँच रन दिए, एक विकेट हासिल किया। उसके बाद साजिद ने नौ रन दिए और उन्होंने भी एक विकेट हासिल किया। तो ये बारह गेंदों में चौदह रन बने। अब आने वाली जो बारह गेंदे उसमें उनचालीस रन चाहिए। बारह गेंदे और उनचालीस रन अब यहाँ से चाहिए इस मैच को जीतने के लिए। और क्रीज पर दो बेहतरीन बल्लेबाज मौजूद है, जैन गोरेकर और समीर अंसारी। देखिए अगर पूरा यूपीएल का लेखा जोखा आप देखें ना तो लास्ट के दो ओवर में ही हर टीमों का पासा पलटा है।
The oldest player on the strike.
गुड्डू शेख और मंसूर सैयद अब हमसे विदा लेते हुए
Miraj Miraj.
बहुत बहुत शुक्रिया गुड्डू से शेख और मंसूर सैयद, आप यहाँ पे आए, आपका कीमती वक्त दिया है। हम ये चाहेंगे कि आने वाले और जो तीन रातें हैं आप हमारे साथ यहाँ पर बने रहे, क्योंकि आपके आने से इस टूर्नामेंट में चार चांद लग जाते हैं। आइए एक बार फिर से यूपीएल की खूबसूरत दुनिया में लौट चलती है। ओवर नंबर तीन लेकर आएंगे मेराज। क्या बेहतरीन, क्या बेहतरीन गेंद रही वहां पर, विकेटों के ऊपर से गेंद निकल गई और कमाल की विकेट कीपिंग रही है अकबर शेख की। जैन गोरेकर जो लास्ट ओवर में, डेथ ओवर में बहुत ही खतरनाक हो जाते, उनको आउट कर दिया यहाँ पर पहली गेंद के ऊपर मेराज ने। अरकान नए बल्लेबाज अब आए हैं,
लेफ्टी है ना?
Lefty batsman, left handed batsman अब आए हैं अरकान। ग्यारह गेंदे और उनचालीस रन अभी भी यहां से चाहिए। पहले दो गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी की और पूरी तरीके से अब यहां पर HR SPORTS के ऊपर दबाव डाल दिया है। मेराज विकेट लेने के बाद नए बैट्समैन अरकान। नो बॉल इस बार रही है, बहुत ज्यादा बल्लेबाज से दूर रखने की कोशिश, लेकिन इतनी ब-, ज्यादा दूर थी कि पिच के बाहर गेंद को फेंक दिया था। थोड़ा सा जगह बनाकर खेलने की कोशिश की वहां पर, लेकिन क्या छूट गया है। मिजान वहां पर मौजूद थे, उनसे ये क्या छूटा है। तो सिंगल रन अब इस गेंद के ऊपर और स्कोर सोलह। तीन विकेटें गंवाने के बाद सोलह रन। पहली दो गेंदें अकबर की अच्छी रही है, पहली गेंद के ऊपर विकेट, उसके बाद दूसरी गेंद नौ और तीसरी पर एक क्या छूटा और सिंगल रन आया है। लंबा हिट एक बार फिर से लेना चाहते थे वहां पर बल्लेबाज, लेकिन सही तरीके से गेंद बल्ले पर नहीं ले पाए और देखना है कि वक्त रहते हुए वापस अपने घर में आते हुए समीर अंसारी। जैसे ही देखा कि खतरा बहुत ज्यादा बढ़ गया, अपने कदमों को वापस क्रीज की तरफ ढकेला और ये सिंगल रन। अब ज्यादातर जो रन बन रहे वो सिंगल में ही बन रहे, सिर्फ एक ही सिक्सर लगा है सेकंड इनिंग में, वो खतीब ने लगाया था।
अरकान, और इस बार अरकान ने खेल दिया गेंद को, गेंद के नीचे वहां खिलाड़ी और आउट। इसके पहले मिजान ने क्या छोड़ा था अरकान का, लेकिन इस बार अर-, कोई गलती नहीं की मिजान ने और अरकान आउट होकर वापस जाते हुए। तो कुछ खास नहीं कर पाए अपनी टीम के लिए अरकान। और अब नए बैट्समैन आएंगे नदीम। आठ गेंदे और छत्तीस रन चाहिए।
ठीक है ना?
बूम बूम नदीम बल्लेबाजी के लिए पहली गेंद का सामना करते हुए आते साथ वहां पर बहुत तेज बल्ला घुमाया वहां पर नदीम ने, लेकिन गेंद और बल्ले के बीच में किसी भी तरह का संपर्क नहीं हो पाया। और ये एक और बेहतरीन डिलीवरी मेराज की। दो विकेट अब तक हासिल की है मेराज ने। ऑन साइड में खेल दिया इस गेंद को, खिलाड़ी वहां पर मौजूद हो, भले कैच नहीं पकड़ा है वहां पर, लेकिन रन बचाए अपनी टीम के लिए और रन लिया भी नहीं है। छह रन बचाए उस खिलाड़ी ने।
किरकिरी।
तो बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी रही है मेराज शेख द्वारा, सिर्फ तीन रन खर्च किए और दो विकेटें हासिल की है। अब लास्ट ओवर में जो रन चाहिए इस मैच को जीतने के लिए वो है छत्तीस। छह गेंदें और छत्तीस रन चाहिए। सभी गेंदों को बाउंड्री के बाहर फेंकना होगा यहाँ पर समीर अंसारी को। सैफ अंसारी अब गेंदबाजी के लिए आते हुए, सैफ अंसारी के ऊपर क्या समीर अंसारी भारी पड़ेंगे, ये देखने वाली बात रहेंगी, या फिर सैफ उसी तरह से गेंदबाजी करेंगे जिस तरह से पहले तीन गेंदबाजों ने की है। पहली गेंद के ऊपर बहुत ही बेहतरीन तरीके से इनसाइड आउट स्ट्रोक, छह रन, लाजवाब स्ट्रोक, बहुत ज्यादा दूर रखने की कोशिश की और कवर के ऊपर से इस गेंद को खेल दिया छह रनों के लिए।
तेरा उठ उठ उठ।
फिर से बड़ा हिट लगाना चाहते थे, लेकिन इस बार मिस टाइम स्ट्रोक है। एक रन पूरा किया वहां पर बल्लेबाजों ने, देखना है दूसरे रन के लिए जाना चाहते थे और ये सिंगल ही रन आया है इस गेंद के ऊपर।
चार गेंदे और उनतीस रन चाहिए अब यहाँ से। फिर से देखना इस बार कवर में गेंद गई है और ये सिंगल ही रन आया है इस गेंद के ऊपर। इम्प्रोवाइज स्ट्रोक खेलने की कोशिश की, लेकिन एलिवेशन नहीं बना पाए। जमीन के सहारे से ये गेंद चले गई थी और फिर से सिंगल रन। पहली गेंद के ऊपर छक्का लगा, उसके बाद तीन गेंदें बहुत ही बेहतरीन रही है सैफ अंसारी की, लेकिन इस बार सैफ की ये गेंद वाइट। ऑन साइड में खेल दिया इस गेंद को वहां पर और आउट। नदीम भी आउट होकर वापस जाते हुए। तो पूरी तरीके से अब इस मुकाबले में अपनी पकड़ बना ली है SHAIKH SPORTS ने।
शेख वाला को लास्ट मैच है ना, तुम लोग का लास्ट, ये लास्ट है ना, दो।
दोनों टीमों का ये आखिरी मुकाबला है, ग्रुप स्टेज का ये आखिरी मुकाबला है दोनों टीमों का। और इस मैच को अगर SHAIKH SPORTS जीत जाती है तो फिर दोनों टीमों के जो है वो चार-चार पॉइंट हो जाएंगे। और अगला जो मैच है वो फिर विक्टोरिया बैटर और आर्यन SPORTS के बीच में मैच है। एक और बेहतरीन मैच, दोनों टीमें जीतना चाहेंगी क्योंकि जो मैच है वो दोनों टीमों के लिए अहम मैच है। आर्यन SPORTS का भी लास्ट मैच रहेगा और उनके भी चार पॉइंट है, जबकि विक्टोरिया बैटर ने तीन मैचेस खेले और उनके पास सिर्फ दो ही पॉइंट है, तो वो भी चाहेंगे कि इस मैच को जीते। तो इसी के साथ इस मैच को जीत लिया है SHAIKH SPORTS ने।
तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से।